तो जीतन राम मांझी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से अपना रिश्ता तोड़ लिया। अब तोड़ लिया ऐसा क्यों? तो उनके बेटे जो संतोष सुमन है, उन्होंने नीतीश कुमार की कैबिनेट से अपना इस्तीफा दे दिया, उन्होंने मंत्री पद छोड़ दिया। कहा जा रहा है कि शाम को साढ़े चार में जो बिहार सरकार की कैबिनेट की बैठक होनी है, अब नीतीश कुमार उस कैबिनेट के बैठक में क्या करते हैं यह सब देखना महत्वपूर्ण होगा। लेकिन फिलहाल की बड़ी खबर है कि जीतन राम मांझी के बेटे नीतीश कुमार की कैबिनेट से अपना इस्तीफा सौंप चुके हैं। जीतन राम मांझी और उनके बेटे दोनों एक साथ मुलाकात करने नीतीश कुमार के बेहद खास विजय चौधरी से गए थे और वहां पर मुलाकात के बाद उन्होंने अपना इस्तीफा भेज दिया। आगे इसी पर बातचीत करेंगे कि महागठबंधन बनने के पहले ही टूट चुका है और एक एक करके टूट रहा है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे बड़ी खबर जो जीतन राम मांझी से निकलकर सामने आ रही है कि जीतन राम मांझी के जो बेटे हैं उन्होंने कैबिनेट से अपना इस्तीफा दे दिया, अपना मंत्री पद छोड़ दिया। अब क्यों? तो जीतन राम मांझी पिछले कुछ वक्त से लगातार जो नीतीश कुमार हैं, तेजस्वी यादव हैं, उनके ऊपर, उनके कार्यशैली के ऊपर जो महागठबंधन में बड़ी पार्टियां हैं उनके कार्यशैली पर सवाल उठाते रहे और आखिरकार नीतीश कुमार के कैबिनेट से, आप कहिए कि तेजस्वी यादव की सरकार से जो मंत्री थे उन सरकार में जीतन राम मांझी के बेटे, उन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया। अब साढ़े चार में कैबिनेट की बैठक है, साढ़े चार बजे कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है। कहा गया कि ग्यारह बज के तीस मिनट पर बैठक बुलाई गई, लेकिन बैठक को आगे बढ़ाकर चार तीस पर कर दिया गया। और अब चार तीस पर नीतीश कुमार क्या कुछ कहते हैं, नीतीश कुमार का क्या कुछ स्टैंड होता है, यह सब कुछ देखने वाली बात होगी। लेकिन जीतन राम मांझी जैसा संकेत दे रहे थे उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। उनके बेटे ने नीतीश कुमार के कैबिनेट से इस्तीफा दिया। अब जीतन राम मांझी महागठबंधन से बाहर निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, इसके बारे में विस्तृत जानकारी अब आगे दी जाएगी। लेकिन फिलहाल प्रथम जानकारी आप कहिए, फर्स्ट इंफॉर्मेशन के तौर पर यह जानकारी दी गई है कि संतोष सुमन मांझी जो जीतन राम मांझी के बेटे हैं, नीतीश कुमार की कैबिनेट में मंत्री हैं, अब अब अब, अब कह लीजिए कि अब थे, क्योंकि उन्होंने इस्तीफा अपना सौंप दिया है। अब आगे क्या कुछ होता है, बिहार की राजनीति में हलचल शुरू हो गई है। जीतन राम मांझी आगे क्या करेंगे, उनका अगला कदम क्या होगा, जीतन राम मांझी की राजनीति के सहारे जो उनका अपना समाज है उसकी राजनीति का क्या होगा, उसके वोटर किधर जाएंगे, किधर शिफ्ट होंगे, इन तमाम चीजों को लेकर बिहार की राजनीति में हलचल बढ़ चुकी है।
जीतन राम मांझी का अगला कदम क्या होगा, यह देखना सबसे महत्वपूर्ण होगा। और जीतन राम मांझी जो बार बार कह रहे थे कि हमको विपक्ष के बैठक में नहीं बुलाया गया, वे बार बार सवाल उठा रहे थे। उन्होंने कहा कि हम एक भी सीट पर लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ेंगे। और अब आखिरकार जो अंदेशा लग रहा था कि जीतन राम मांझी नीतीश कुमार को छोड़ेंगे, जीतन राम मांझी ने अपने बेटे का इस्तीफा दिलवाकर संकेत दे दिया कि अब नीतीश कुमार से और पटरी नहीं रहने वाली। अब आगे क्या नीतीश कुमार की तरफ से जीतन राम मांझी को मनाने की कोशिश होती है या जीतन राम मांझी महागठबंधन छोड़कर अपने आप को इससे अलग कर लेते हैं? तमाम चीजों के बारे में जो भी नई जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन फिलहाल की बड़ी खबर यही है कि जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन ने अपना मंत्री पद छोड़ दिया, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अपना इस्तीफा सौंप दिया, अपना इस्तीफा भेज दिया। और इसी के साथ बिहार की राजनीति में हलचल पैदा हो गई कि अब जीतन राम मांझी का अगला कदम क्या होगा, क्योंकि जीतन राम मांझी का अगला कदम मांझी समाज, जो दलित महादलित की राजनीति है, विशेष तौर पर महादलित, उसको प्रभावित करेगी। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम खबरों के लिए आप Janta Junction के साथ बने रहिए। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।